नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा 2019 रीजनिंग अर्थात मेंटल एबिलिटी का जो है पेपर करेंगे क्लास सिक्स का, जो दो हज़ार उन्नीस में जो जो पेपर आया था, तो रीजनिंग का सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 101 को आप देखेंगे, यदि आकृति एक्स को दर्पण में देखा जाए, ये आकृति एक्स है, ये यहाँ पर दिख रहा है, इस आकृति को दर्पण में देखा जाए तो उसका प्रतिबिंब दी गई चार आकृति, आपके पास ए बी सी डी, आपके पास ये ओरिजिनल पेपर है, मैंने इसका फोटो स्टेट करके रखा है क्योंकि ओरिजिनल पेपर को मैं बिगाड़ नहीं सकता, तो इसलिए मैंने फोटो स्टेट करके रखा है। तो ए बी सी डी जो है चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो कौन सा चित्र इस चित्र का जो है दर्पण प्रतिबिंब बनेगा, मिरर इमेज बनेगा, तो मैं यहाँ पर आपको सॉल्व करा दे रहा हूँ। जैसे ये चित्र है तो आप ध्यान से देखेंगे कि मिरर इमेज करते समय एक चीज़ ध्यान रखें, कोई भी वस्तु अगर जो है ये मिरर इमेज है, जैसे ये माना ये एक्स कोई ऑब्जेक्ट है, इसका हमको दर्पण प्रतिबिंब निकालना है, तो दो बातें याद रखेंगे कि दाएँ बाएँ, दाएँ का बायां, लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट हो जाता है मिरर इमेज में, और जो चीज़ नज़दीक होती है वो नज़दीक बनती है और दूर का दूर बनता है। तो सबसे पहले आप जो है स्क्वायर था तो बाहर इसका बॉर्डर तो स्क्वायर ही रहेगा, तो यानी स्क्वायर का कुछ नहीं बदलने वाला है, इतना चीज़ आप ध्यान से देखेंगे। जब आप ध्यान से देखेंगे, फिर दूसरी बात आप इसमें ध्यान से देखेंगे कि जो बीच का प्लेस है वो भी चेंज नहीं होगा। अब ये देखेंगे कि इस दर्पण के ये नज़दीक जो है त्रिभुज है, तो ये अब ये भी नज़दीक बन जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। और ये थोड़ा दूर है ये, अब ये इस डंडे के बगल में है तो यहाँ ये भी जो है बगल में बनेगा, और ये जो है उल्टा है और ये इस, इस दर्पण के नज़दीक में बॉल है तो यहाँ भी जो है बॉल बनेगा, और यहाँ उल्टा वाला है तो ये उल्टा त्रिभुज ट्रायंगल बन जाएगा। तो इस प्रकार का आप देखेंगे तो कौन से ऑप्शन में मिल रहा है, तो आप ए बी सी डी चार ऑप्शनों में से देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन मिल रहा है, तो आप आसानी से बता देंगे कि ऑप्शन जो है सी सही हो जाएगा। तो इस प्रकार 101 का जो आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा सी। तो आपने आसानी से जो है 101 का आंसर निकाल दिया। दूसरा क्वेश्चन करते हैं 102, choose the word which is least like the other word in the group. उस शब्द को चुनिए जो दूसरे शब्द के समूह से मेल नहीं खाता, अर्थात फाइंड ऑड वन। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा जो है मेल नहीं खाता, अर्थात कौन अलग है, आपने अलग बताना है। पिक्चर, पोस्टर, बुक, सीनरी। तो आप ध्यान से देखेंगे पिक्चर, पोस्टर, बुक, सीनरी में जो है कौन अलग होगा, तो आपको पता चल जाएगा इसका आंसर जो है बुक अलग हो जाएगा। अगर कोई पूछेगा क्यों अलग होगा बुक इसमें, तो जो इसका आंसर हो जाएगा बुक हो जाएगा। अगर आपको पूछेगा कोई क्यों अलग हुआ, तो आप आसानी से बता सकते हो कि जो पिक्चर है, पिक्चर में भी जो है कोई एक तस्वीर होती है, यानी पिक्चर एक तस्वीर को बताता है। पोस्टर भी जैसे किसी हीरो हीरोइन का पोस्टर हो सकता है या कोई सरस्वती माता जी का पोस्टर हो सकता है, और सीनरी जिसमें जो है प्राकृतिक दृश्य होते हैं तो कहीं ना कहीं उसमें भी चित्र होता है। तो पिक्चर में भी कहीं ना कहीं जो है किसी का पिक्चर हो सकता है, तस्वीर हो सकती है आपके मम्मी पापा की, आपकी, और ऐसी जो है पोस्टर पे भी एक चित्र है, तो ये भी एक चित्र को शो करता है, ये भी एक चित्र को, इसमें भी। तो बुक में चित्र होते तो हैं, लेकिन इसमें बुक में बहुत सारे पेजेस होते हैं। तो जैसे पिक्चर है केवल एक पन्ने का होगा, केवल एक पेज होगा उसमें, पोस्टर में भी केवल एक पेज होगा, सीनरी में भी जो है केवल एक पेज होगा, एक बड़ा सा होगा, लेकिन बुक में बहुत सारे होते हैं। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बुक। अब क्वेश्चन नंबर 103 को देखते हैं। नीचे दिए गए चित्र में से कौन सा चित्र यात्री, रेलगाड़ी और बस के संबंध में सही चित्र दिखाता है? तो आपके पास तीन चीजें हैं, एक है यात्री और एक है रेलगाड़ी और एक बस।
तो कौन सा डायग्राम सही बताएगा? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। तो आपने आसानी से, जैसे आसानी से बता दिया, जैसे एक माना ये यात्री है, अगर ये यात्री को शो कर रहा है तो ये यात्री, कुछ यात्री क्या कर सकते हैं, कुछ सभी यात्री जरूरी नहीं कि बस से जाएं, तो कुछ यात्री जो है बस से जा सकते हैं और कुछ यात्री जो है रेल से जा सकते हैं। तो आपने आराम से बता दिया, कुछ यात्री जो है बस से जाएंगे, कुछ यात्री रेल से जाएंगे, कुछ पैदल भी जा सकते हैं और कुछ ट्रेन से जा सकते हैं, कोई जो है हवाई जहाज से जा सकते हैं, कोई हेलीकॉप्टर से जा सकते हैं, कोई बैलगाड़ी से जा सकते हैं, तो इस प्रकार किसी से भी जा सकते हैं। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। बीच वाला जो है पैसेंजर को बताएगा यानी ट्रैवलर को बताएगा, और ये जो है कुछ ट्रैवलर जो कुछ जो ट्रैवलर होते हैं वो ट्रेन से जा सकते हैं और कुछ ट्रैवलर जो है बस से जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं 104, if car is to related to petrol then television is. Car का संबंध पेट्रोल से है। आप देखेंगे कि कार का पेट्रोल से क्या संबंध होता है, तो वही संबंध टेलीविजन का किसके साथ होगा। तो आप गौर से देखेंगे कि जो कार है उस कार को चलाने के लिए, कार को चलाने के लिए पेट्रोल की जरूरत पड़ती है, तो टेलीविजन को चलाने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी? Antenna, option A antenna, option B transmission, option C entertainment, option D electricity. तो इसका आंसर जो आ जाएगा इलेक्ट्रिसिटी जो है इसका सही आंसर आ जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी मतलब होते हैं लाइट यानी विद्युत, जो करंट आपके घर में आती है, विद्युत जो आपके है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी आंसर आपका आसानी से आ जाएगा। कैसे आप समझेंगे, जैसे कोई कार है बिना पेट्रोल की सहायता के वो नहीं चल सकती, यानी कार को चलाने के लिए पेट्रोल की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। कार अगर मुझे चलाना है तो पेट्रोल की जरूरत पड़ेगी। तो उसी प्रकार टेलीविजन बिना लाइट के नहीं चलता। लाइट मत बोले तो यानी कहते हैं विद्युत धारा, इलेक्ट्रिसिटी को जो है विद्युत धारा भी कहते हैं, और इसको जो मापते हैं एम्पियर, इसको जो मापने के लिए होता है एम्पियर होता है। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी इसको अच्छी भाषा में कहते हैं, इंग्लिश में इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं विद्युत धारा को। तो एक टेलीविजन यानी लाइट, अगर लाइट नहीं होगी तो जरूरी नहीं है कि बिना लाइट के जो है आपके टीवी चले, तो बिना लाइट के हम टीवी नहीं चला सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। आपको जो है यहाँ पर एक एक्स आकृति दी है, इस आकृति में यहाँ पर कोई क्वेश्चन मार्क छूट गया है, आपको इस जगह पर भरना है कि यहाँ पर क्या आएगा। ये वाला फिगर, ये वाला फिगर, ये वाला फिगर, ये कौन सा फिगर जो है यहाँ पर फिट होगा, आपको ये बताना है। तो आपको चार टुकड़ों में से यहाँ पर एक केक का टुकड़ा छूट गया है, इसको आपको फिट करना है। इसको यहाँ पर फिट कर सकते हो, इसको यहाँ पर फिट कर सकते हो। तो किस टुकड़े को, तो आप आसानी से देखेंगे ये वाला जो टुकड़ा होगा एक पैटर्न बनाएगा, निश्चित पैटर्न बनाएगा। तो आप देखेंगे कि यहाँ पूंछ जैसी आ रही है, तो यहाँ भी ऐसा कोई होना चाहिए जिससे कि जो हल्की पतली जो है पूंछ जैसी आई और इस टाइप वाला होना चाहिए। तो पूंछ वाली तो ऑप्शन ए में, तो बहुत ही आसान तरीके से आपने बता दिया, ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। आप इसको देख भी सकते हैं, तो यहाँ से ये मैच कर जाएगा और यहाँ से ये जो है मोटा आएगा और ये पतला से लाइन जाएगी और ऊपर वाला। तो इस प्रकार की आकृति कौन बन रही है, ऑप्शन ए। तो वैसे भी आप देख सकते हो कि इसका जो है पीछे को जा रहा है तो इसका आगे को जाएगा, तो इस ऐसा वाला चाहिए था हमको, ऐसा कोई, तो ये तो ऐसा हो गया, ये भी ऐसा है, ये भी ऐसा है, तो हमें ये वाला ऑप्शन ए मिल रहा है। अब 106 को क्वेश्चन को करते हैं। एक कक्षा के बालक सीधी लाइन में खड़े हैं, एक कक्षा के बालक हैं, आप ध्यान से देख सकते हो, एक कक्षा के बालक है सीधी लाइन में खड़े हैं, एक कक्षा के बालक सीधी लाइन में खड़े हैं। इनमें से एक लड़का, कोई एक लड़का है लाइन के दोनों सिरे से 19वें स्थान पर खड़ा है। यानी अगर बच्चे ऐसे बैठे हैं, लाइन में ऐसे बैठे हैं, अगर आप देखेंगे ऐसे जो है बहुत सारे बच्चे बैठे हैं, तो एक लड़का है जो यहाँ पर माना यहाँ पर बैठा है वो लड़का, ये वो लड़का कोई है, तो आप देखेंगे कि दोनों सिरे से एक होता है राइट और एक होता है लेफ्ट, इसको कहते हैं दायां और इसको कहते हैं बायां। तो दो सिरे होते हैं, दाएँ सिरे और बाएँ सिरे। तो हमने देखे कि दोनों सिरे का मतलब था दायां सिरा और बायां सिरा। तो दोनों सिरे से उन्नीसवें स्थान पर, ऐसे ऐसे गिना, यहाँ से गिना तब भी उन्नीसवें नंबर पे है, यहाँ ऐसे ऐसे करके यहाँ से आए तब भी उन्नीसवें नंबर पे है। तो आपको पता है दाएँ से जो स्थान है उसका उन्नीसवां है, बाएँ से जो है उसका स्थान है उन्नीसवां, क्योंकि वो कह रहा था कि दोनों सिरे से उन्नीसवें स्थान पर है। तो हमको कुल बच्चे निकालने हैं, तो कुल बच्चे निकालते समय क्या कर देते हैं, तो फॉर्मूला हो जाता है कुल बच्चे का जो फॉर्मूला होता है, कुल बच्चे निकालने का फॉर्मूला है दायां प्लस बायां, दाएँ से स्थान प्लस बाएँ से स्थान माइनस वन। तो दाएँ से स्थान है nineteen plus nineteen minus one, nineteen minus nineteen plus nineteen thirty eight minus one thirty seven. तो इसका आंसर आ जाएगा थर्टी सेवन। तो थर्टी सेवन ऑप्शन है बी में, तो इसका आंसर आ जाएगा बी। तो आपने बहुत ही आसान तरीके से जो है इसको कर दिया। फॉर्मूला मैं फिर बता देता हूँ, अगर एक लाइन थी, एक लाइन बैठी है, आप ध्यान से देख सकते हैं, एक लाइन है, ये लाइन है माना, आप इसको जो है इस क्वेश्चन इसमें एक बार और सीख सकते हैं। जैसे एक लाइन है, लाइन ऐसी है और बच्चे ऐसे बैठे हैं लाइन में, कुल बच्चे पता नहीं है हमें, यहाँ होता है दायां, यहाँ होता है बायां, आपको सबको पता है। ये जो है इस हाथ से लिख रहा हूँ तो ये दायां हो गया, इधर बायां हो गया। हमने देखा कि एक लड़का कोई लड़का है, यहाँ से देखा तो वो 19 नंबर पे है, जब बाएँ से गिना तब भी वो जो है 19 नंबर पे है। तो फॉर्मूला होता है, मैं कह रहा था कुल बच्चे, तो फॉर्मूला है कुल बच्चे बराबर दाएँ से स्थान, दाएँ से स्थान प्लस बाएँ से स्थान माइनस वन। तो दाएँ से भी 19 था प्लस ये प्लस, बाएँ से भी 19 था minus one, nineteen plus nineteen thirty eight minus one thirty seven. तो बहुत आसानी तरीके से हमने इसको सॉल्व कर दिया। तो इस प्रकार का ये क्वेश्चन भी हमको आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 107। यदि पारदर्शी पेपर, कोई एक पारदर्शी पेपर है, ये पारदर्शी पेपर है, पारदर्शी का मतलब था जिससे आर पार देखा जा सकता है। अगर मैं यहाँ जैसे शीशा, शीशे के आर पार दिखाया जा सकता है, जैसे आगे गाड़ी चला रहे हैं तो गाड़ी के आगे से जो शीशा होता है उसके आर पार दिखाई देते हैं। तो पारदर्शी एक ऐसी कागज है जिसके आर पार दिखाई दे रहा है। तो पारदर्शी पेपर पर बने एक्स आकृति को, ये है एक्स आकृति, एक्स आकृति यहाँ पर आपके पास दिख रहा है, एक्स आकृति को बिंदु रेखा के आधार पर मोड़ा जाए। ये जो है बिंदु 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 आधार पर डॉट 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 है, इसके आधार पर इसको मोड़ा जाए। मोड़ा जाए का मतलब था जैसे अगर ये कागज है तो इसको पारदर्शी है, लेकिन मेरे पास पारदर्शी कागज नहीं है तो मैं इसको ऐसे मोड़ रहा हूँ। तो कागज आपको मोड़ते हैं ऐसे सेम, ये पेपर फोल्डिंग वाला क्वेश्चन है। रेखा के आधार पर मोड़ा जाए तो दी गई किस विकल्प आकृति ए बी सी डी के समान। अगर इस, इसको हम मोड़ दें तो किस प्रकार का दिखाई देगा मोड़ने के बाद। आपको पता है कि ऑप्शन से देखेंगे कि इस जगह पर खाली है, यहाँ भी इस जगह पर खाली है, इसका मतलब कोई भी जगह खाली कब होती है जब वो कागज उस साइड से मोड़ के यहाँ चले, जैसे ये कागज यहाँ तक पूरा था, अगर मैं इधर को मोड़ दूँ तब यह जगह खाली हो जाएगी। सेम वही बात, तो यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ वाले जो आइटम थे ये यानी जो तीर जैसे हैं, ये यहाँ इसका मिरर इमेज बन जाएगा। तो आप ध्यान से देखेंगे कि कैसे इसको फोल्ड करेंगे।
तो सबसे पहले आपको पता है कागज़ इस साइड खाली है, इस साइड खाली है, तो इसको ऐसे इधर को मोड़ देना है, इसको ऐसे मोड़ देना है, तो ये ऐसा खाली जगह जो है ये खाली रह जाएगा, ये खाली रह जाएगा क्योंकि ये वाला जगह खाली जिसमें मैं ये ये लगा रहा हूँ ये खाली, क्योंकि सब इधर आके इधर को आ गया है। तो आपको पता है ये तो ऐसी रहेगा, ये भी ऐसी रहेगा, पहले तो इतना ही रहेंगे, हमको ये ये जाना है इसको और इतने को जाना है, इधर से ये लाइन से इधर वाले को इधर वाले को जाना है। तो ये जो है क्या होगा, ये वाला जो था ये वाला ये इसके ऊपर आ जाएगा, यानी यहाँ तीर यहाँ आ जाएगा, जो यहाँ था वो इसके ऊपर आ जाएगा। तो कैसा बन जाएगा चित्र, आप कागज़ इतना ही रहेगा क्योंकि यहाँ फोल्ड है, कागज़ फोल्ड है, तो ये पहले से ओ था और यहाँ भी जो है पहले से ऐसे थे। अब इन्हीं के ऊपर जो वो तीर जैसे थे वो तीर जैसे जो है आ जाएंगे ऐसे ऐसे, तो इन्हीं के ऊपर जो हो तीर जैसे इस प्रकार आ गए। तो आपने ध्यान से देखा तो माना कागज़ ऐसा था, ये फोल्ड हुआ तो ये ऑलरेडी पहले से थे। अब ये जो ये तीर जैसे जो इधर को आए थे ये इन्हीं के ओर जाएंगे, तो अर्थात जो तीर ये वाला था ये हल्का सा इधर को आ जाएगा, जो ये वाला तीर था वो ऐसा आ जाएगा। तो इस प्रकार का ऑप्शन आप देखेंगे तो कौन सा ऑप्शन है, आप गौर से देखिए तो इस प्रकार का ऑप्शन है बी। तो इस प्रकार आपसे आपका आंसर आ गया बी। क्या हुआ, ये बॉल ऐसी रहे, ये वाला जो डंडा है ये इसके ऊपर आ जाएगा, डंडा ऐसे, और ये वाला डंडा इसके ऊपर आ जाएगा, इसका मिरर इमेज हो जाएगा, तो ये खाली जगह ऐसा बन जाएगा, यहाँ खाली हो जाएगा और बी जो है ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, School is related to education, school का संबंध एजुकेशन से है तो बैंक का संबंध किससे होगा। आपको पता है स्कूल में शिक्षा मिलती है, एजुकेशन मिलता है, यानी स्कूल हम इसलिए जाते हैं क्योंकि हमको शिक्षा मिलती है। तो बैंक का संबंध, बैंक में हम किस लिए जाते हैं, एटीएम के लिए, चेक के लिए, लोन के लिए, लॉकर के लिए। तो आपको पता है बैंक जो है मेनली लोन का काम करता है, लोन उधार देता है, तो इसका आंसर आ जाएगा लोन। बैंक का मेन काम जो है रुपये को रखना और आपको लोन प्रोवाइड करना होता है। जिस प्रकार स्कूल का जो मेन काम है वो एजुकेशन देना होता है, शिक्षा देना होता है, तो बैंक मेन काम जो है लोन देना होता है, तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी लोन। अगला हमें जो है S H A R E share का मिरर इमेज निकालना है। मिरर इमेज निकालते समय याद रखना दाएं का बाएं हो जाता है और जो नज़दीक होता है वो नज़दीक बनता है। तो सबसे पहले ई का बनेगा, तो ई का जो है मिरर इमेज ऐसा होता है, आर का ऐसा होता है, ए का ए बनता है, एच का एच बनता है और एस का जो है ऐसा हो जाता है। तो इस प्रकार शेयर का जो मिरर इमेज आया, आप आप देख सकते हैं आसानी से ऐसा वाला ऑप्शन कौन सा है, E R A H S. आप देखेंगे E R A H S, ये क्यों नहीं हुआ, आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन, ई आर ए, इसमें तो ए है ही नहीं, ई आर ए ये भी आर का ऐसा होता नहीं है। तो सबसे पहले E R A H S का बनाना है, यहाँ आर का जो है पलटा नहीं है, तो ऑप्शन ए जो है आंसर आ जाएगा।
अब ध्यान से देखेंगे अगला क्वेश्चन, दिए गए श्रृंखला में पानी में देखा जाए तो इसका प्रतिबिंब कौन सा बनेगा। आपको इसका वाटर इमेज निकालना है। तो पानी में देखने पर H R two six four two zero का वाटर इमेज कैसा बनेगा आपको देखना है। तो आप ध्यान से देखेंगे तो एच आर टू का वाटर इमेज, तो एच का वाटर इमेज एच ही रहता है, आर का वाटर इमेज ऐसा होता है, टू ये नज़दीक है तो ये, और टू का जो वाटर इमेज होता है ऐसा होता है, सिक्स का जो वाटर इमेज होता है इस टाइप से होता है, और फोर का वाटर इमेज ऐसा होता है, और टू का वाटर इमेज ऐसा होता है, और जीरो का वाटर इमेज ऐसा होता है। तो आप आसानी से आपने देखा तो इस प्रकार का ऑप्शन कहाँ पर है, तो आप ध्यान से देखेंगे आपके पास एच आर वाले दो ऑप्शन है, यानी बी भी हो सकता है सी भी हो सकता है। तो आप फिर आप देखेंगे H R E four five zero, अब ये वाला क्यों नहीं हुआ, आपने इसको ध्यान से देखना है। तो ये आर जो है पलट गया है, इधर को इधर ही रहा, तो मिरर इमेज जो है नहीं हो सकता, तो ऑप्शन जो है डी इसका सही हो जाएगा, एच आर। दोबारा बता देता हूँ, आर का जो जैसे आर है तो इसका जो मिरर इमेज बनेगा, इसका जो वाटर इमेज बनेगा इस प्रकार का बनेगा, जिस साइड होता है उसी साइड बनता है, तो ये आंसर इसका जो है ठीक हो जाएगा, ऑप्शन डी।
अब अगला क्वेश्चन करते हैं 111 वाला। उस शब्द को चुनिए जो दूसरे शब्दों के समूह से मेल नहीं खाता। अर्थ, सन, मर्क्यूरी, जुपिटर। तो जो अर्थ है, ये अर्थ एक प्लेनेट है और मर्क्यूरी भी जो है एक प्लेनेट है, जुपिटर भी जो है एक प्लेनेट है। तो आप देखेंगे अर्थ एक प्लेनेट है, सन स्टार है, मर्क्यूरी एक प्लेनेट है, जुपिटर एक प्लेनेट है। अर्थात प्लेनेट मतलब ग्रह, ग्रह, ग्रह। तो ये सूरज जो है एक तारा है। तो इस प्रकार तीन जो है प्लेनेट हो गए। प्लेनेट उसे कहते हैं जो सूरज के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। सूरज के चारों ओर चक्कर लगाने वाले को ग्रह अर्थात प्लेनेट कहते हैं। अर्थ मतलब पृथ्वी, सूरज मतलब जो है सूरज, मर्क्यूरी जो है बुध, जुपिटर मतलब बृहस्पति। इस प्रकार सूरज अलग हो गया। अगला क्वेश्चन है 112 नंबर का। इस वाले में कौन सा विकल्प जो है ए बी सी डी में कौन सा विकल्प आएगा? आप आसानी से देख सकते हो कि इसमें जो इस साइड से तिरछा फिट होगा वो वाला आएगा। तो सी ऑप्शन आसानी से आप देख सकते हो, ऑप्शन सी इसमें फिट आ जाएगा। बहुत ही आसान तरीके से इसमें ऑप्शन सी फिट आ जा रहा है। इसमें एक टुकड़ा ऐसा लगाना है जो इसमें फिट करेक्ट फिट आए। तो ऑप्शन सी को अगर हम इसमें रखेंगे तो आप अगर इसमें ऑप्शन सी को बनाएंगे तो ऑप्शन सी बनाने के बाद जो है इसमें करेक्ट फिट आएगा, क्योंकि उसका शेप उसके साथ मैच कर रहा है। तो ऑप्शन 112 का ऑप्शन सी जो है आंसर आ गया।
यदि सारी दिशाओं को घड़ी की दिशा में यानी क्लॉक वाइज आपको 90 घुमाना है, यदि सारी दिशाओं को घड़ी की दिशा में 90 घुमाया जाए, जैसा कि उसने एग्जाम्पल भी दिया, जैसे उत्तर को पश्चिम, उत्तर को पश्चिम कर दो, यानी जहां पर उत्तर है वहां पर पश्चिम कर दो। जैसे ये दिशाएं होती हैं, यहाँ पूरब होता है, यहाँ पश्चिम होता है, यहाँ उत्तर होता है, यहाँ दक्षिण होता है।
यदि सारी दिशाओं को घड़ी की दिशा में 90 कोण घुमा दिया जाए, घड़ी की दिशा में 90 डिग्री घुमा देना है, अर्थात इसका मतलब ऐसे अगर कोई ये 90 डिग्री अगर दिशा है तो 90 डिग्री का मतलब है जो ये है तो ऐसे करके हमने इसको घुमा दिया, यानी कोई चीज़ ऐसे है तो हम उसको घुमा के ऐसा कर दे रहे हैं तो ये 90 डिग्री होती है। तो अब घड़ी की दिशा में 90 डिग्री घुमा दिया जाए तो उत्तर को, यानी फिर नया दिशा बना दीजिए, उत्तर को पश्चिम कर दो, उत्तर है उसको पश्चिम कर दो, यानी पश्चिम खिसक के उत्तर में चले जाएगा, पश्चिम खिसक के यहाँ चले गया, पश्चिम यहाँ पहुंच गया। ये कह रहा था उत्तर को पश्चिम कर दो, जहां उत्तर लिखा है वहां पश्चिम कर दो, पूर्व को उत्तर कर दो, जहां पर पूरब है उसको उत्तर कर दो, यहां पूरब था, अब ये खिसका, ये पश्चिम यहां चले गया तो उत्तर पूरब में चले जाएगा। अब पूरब कहां चले जाएगा, यहां पूरब यहां नीचे चले जाएगा, दक्षिण यहां चले जाएगा खिसक के, तो ये जो है दक्षिण यहां आ गया, क्योंकि सब 90 90 खिसक गए। 90 का मतलब जैसे कोई पश्चिम था तो इसकी जगह बैठ गया, अब उत्तर इसकी जगह बैठ जाएगा, ये इसकी जगह बैठ जाएगा, ये इसकी जगह बैठ जाएगा, एक एक स्थान आगे खिसकी। 90 का मतलब था एक एक स्थान आगे खिसकी। तो ऐसे ही चलता रहे तो उत्तर पश्चिम को क्या कहेंगे, उत्तरी पश्चिम दिशा को। अब उत्तर पश्चिम क्या होता है, यहां होता है, ये उत्तर पश्चिम दिशा हुई, ये वाली उत्तर पश्चिम हुई, तो इसको क्या कहेंगे आप देखो तो इसका नाम क्या हो गया, उत्तर पश्चिम था तो इसका नाम क्या हो जाएगा, पश्चिम दक्षिण, या इसको कहेंगे दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, तो इसका नाम हो जाएगा दक्षिण पश्चिम। अब दक्षिण पश्चिम वाला कौन सा है देखना है आपको, तो दक्षिण को कहते हैं, आपको पता है पूरब को कहते हैं ईस्ट, पूरब आपको पता होना चाहिए, पश्चिम को कहते हैं वेस्ट, और उत्तर को कहते हैं नॉर्थ, और दक्षिण को कहते हैं साउथ। तो आप ध्यान से देखेंगे तो पश्चिम दक्षिण, यानी पश्चिम को क्या कहते हैं वेस्ट, और वेस्ट साउथ, तो वेस्ट साउथ वाला कौन सा पहला ऑप्शन साउथ वेस्ट। एक बार और देख लीजिए, अच्छा क्वेश्चन है। यदि सारी दिशाओं को घड़ी की दिशा में 90 डिग्री घुमा जाए, पहले दिशा आपको पता है ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ होता है। अब वो कह रहा है कि सारी दिशाओं को, जितनी दिशाएं हैं इनको 90 डिग्री, क्लॉकवाइज का मतलब होता है घड़ी की दिशा में, जैसे घड़ी आपको पता है 12 होती है, 12 के बाद एक, फिर ऐसे जाती है, फिर ऐसे जाती है, तो यानी घड़ी की दिशा ऐसे घूमती रहती है, ऐसे नीचे को आना है। तो घड़ी की दिशा में 90 डिग्री घुमाया जाए तो उत्तर को पश्चिम, यानी जहां पर यहां पर है सर उत्तर, यहां पर है उत्तर, तो उत्तर को पश्चिम कहा जाए, यानी उत्तर पश्चिम यहां पर चले जाए, तो यहां पर लिख दो ना पश्चिम, पश्चिम बोले तो वेस्ट, ये सर पश्चिम यहां चले गया। फिर कह रहा है पूर्व को उत्तर बना दिया जाए, जो पूरब है इसको उत्तर, यहां पर उत्तर चले गया, पहले पूर्व बैठता था, अब यहां पर उत्तर चले गया अर्थात नॉर्थ चले गया। अब तुमको पता है सब एक एक आगे खिसक जा रहे हैं, यहां वाला यहां पहुंच गया, यहां वाला यहां पहुंच गया, तो यहां वाला यहां पहुंच जाएगा, तो पूरब यहां आ जाएगा आज, पूरब मतलब था ईस्ट। अब जो दक्षिण वाला है यहां चले जाएगा तो साउथ यहां पहुंच गया, दक्षिण यहां पहुंच गया।
फिर क्वेश्चन कह रहा था तो उत्तरी पश्चिम, आप ध्यान से देखेंगे तो उत्तर पश्चिम क्या होता है, ये वाली दिशा जो बीच की, यहाँ तो उत्तर होता है, यहाँ पश्चिम होता है, उत्तरी पश्चिम इनके बीच में होता है, इसी दिशा को कहते हैं उत्तरी पश्चिम। तो उत्तरी पश्चिम कौन सी दिशा बन गई आज, वेस्ट साउथ, तो साउथ वेस्ट भी कह सकते हैं, तो ये दक्षिण पश्चिमी दिशा बन गई ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प दिए गए शब्द से बन सकता है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर में वर्ड आए हैं I N F R A S T R U C T U R E, तो इनमें से कौन बनाया जा सकता है। तो आप देखेंगे कि इनमें से चार ऑप्शन में से कौन इंफ्रास्ट्रक्चर से वर्ड बनाया जा सकता है। इसमें जो वर्ड आ रहा है आर, तो आर ये रहा सर, यू, यू ये रहा सर, पी, तो इतने में देखेंगे कहीं भी पी नहीं, इसमें एक वर्ड आ रहा है पी, तो आप देखेंगे गौर से यहाँ कहीं भी पी नहीं है, इसलिए ये तो नहीं बनाया जा सकता है सर। फिर देखेंगे दूसरा वर्ड है स्कल्पचर, तो एस सर ये रहा एस, सी, सी ये रहा सर, और you sir ये रहा यू, एल, अब यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है एल, तो एल जो है यहाँ कहीं भी नहीं है, आप देखेंगे तो एल कहीं वर्ड आया ही नहीं है, तो इसलिए ये भी नहीं बनाया जा सकता है। तीसरा वर्ड है fracture, F R A, sir ये रहा F R A, C T, C T U R E, तो सर ये बनाया जा सकता है, तो ऑप्शन सी जो है बनाया जा सकता है, ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो गया। इसी प्रकार जो है अगला क्वेश्चन देखेंगे 150, यदि आकृति एक्स, ये है आकृति एक्स, इसको दर्पण में देखा जाए तो कौन सी आकृति बनेगी, ए बी सी डी में कौन सा ऑप्शन बनेगा। तो आपको इसका दर्पण प्रतिबिंब निकालना है। ये जैसे आपके सामने चित्र है तो आपको पता है कि जो बाहर वाला चित्र होता है आउटर होता है, वो आउटर यानी ये जो बाहर है स्क्वायर है इसका तो वही चित्र रह जाएगा। अब ये जो इधर कोई जो बुलेट जैसा निशान है ये इस साइड आ जाएगा, तो बाहर का आउटर इस टाइप से बन जाएगा। फिर आप देखेंगे इसका मुंह इधर को है तो इसका मुंह इधर की ओर हो जाएगा, और इसका मुंह इधर की ओर है तो इसका मुंह इधर की ओर हो जाएगा, और ये बीच में लाइन थी तो बीच में लाइन ऐसी रहेगा। फिर बीच में यहाँ पर ऐसे जो है ऐसे त्रिभुज जैसा था, यहाँ से एक त्रिभुज जैसा था, तो ये वाला त्रिभुज इस साइड चले जाएगा। तो इस प्रकार का ऑप्शन आप देखेंगे कौन सा ऑप्शन है, तो इस प्रकार के ऑप्शन ऑप्शन डी में है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो इस प्रकार आपने इसका मिरर इमेज बनाना सीखा। तो ये जो तीर था, ये तीर जो है इधर की ओर मुड़ा है तो इधर की ओर चले जाएगा, तो ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन हो सकता है, तो ये वाला तो नहीं हो सकता था। ये वाला इधर को तीर था तो उधर को चले जाएगा। फिर ये त्रिभुज जो है इधर की ओर मुँह करा है तो उधर की ओर मुँह करेगा, तो ये ऑप्शन डी ऐसे भी चेक कर सकते थे आप।
नितिन 49 बच्चों की कक्षा में 18वें स्थान पर है, अंत से उसका स्थान क्या होगा? तो आप जो है एक लाइन खींचेंगे और इसमें जो बच्चों की संख्या होगी 49। आप ध्यान से देखेंगे कि इसमें बच्चे टोटल जो बच्चे हैं वो हैं 49। तो अब 49 बच्चों की कक्षा है, ऊपर से जो ऊपर से जो उसका स्थान होगा, ऊपर से देखेंगे तो उसका स्थान है अठारहवां, एटीन्थ उसका जो है नंबर है ऊपर से देखने पर। तो आपको अंत से यानी नीचे से उसका क्या स्थान होगा ये बताना है आपको।
तो अब ध्यान से देखेंगे कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं। तो अंत से स्थान बराबर कुल बच्चे माइनस प्रारंभ से स्थान प्लस वन। तो कुल बच्चे हैं फोर्टी नाइन, उसमें से अठारह को घटा दीजिए, प्रारंभ से स्थान प्लस वन कर दीजिए। तो फोर्टी नाइन में से एटीन को घटाएँगे तो थर्टी वन प्लस वन, तो थर्टी टू जो है इसका आंसर आ गया। तो आप इस प्रकार जो है फॉर्मूला दोबारा रिपीट कर लेंगे, अंत से स्थान बराबर कुल बच्चे माइनस प्रारंभ से स्थान प्लस वन। तो इस प्रकार इसका आंसर आ गया थर्टी टू ऑप्शन डी। इसी क्वेश्चन को एक बार और समझते हैं। जैसे आपको एक लाइन दी गई है, आप ध्यान से देखेंगे, क्वेश्चन दिया है, एक लाइन देख देखेंगे आप, उस लाइन में जो है 49 बच्चे टोटल हैं। 49 नितिन जो है 49 बच्चों की कक्षा में बैठा है, ये लाइन है, तो अठारहवें स्थान पर है, यानी ऊपर से देखेंगे तो वो अठारहवें स्थान पर है। आप ऊपर से गिनेंगे वन टू थ्री करके तो वो एटीन नंबर पे है। तो अंत से उसका स्थान क्या होगा आपको ये बताना है। तो अंत से स्थान बताना है आपको, तो आपको फॉर्मूला पता है, आप अभी तो आपको बताया था फॉर्मूला, अंत से स्थान बराबर कुल बच्चे माइनस प्रारंभ से स्थान प्लस वन। तो अंत से स्थान है टोटल बच्चे हैं फोर्टी नाइन, ऊपर से स्थान है एटीन, इसमें से माइनस कर देंगे प्लस वन कर देंगे तो थर्टी टू आंसर आ जाएगा।
अंत से स्थान बराबर कुल बच्चे माइनस प्रारंभ से स्थान प्लस वन। फोर्टी नाइन कुल बच्चे माइनस प्रारंभ से स्थान अठारह प्लस वन, फोर्टी नाइन में से अठारह को घटाए thirty one plus one thirty two.
Question number one twenty two देखते हैं। यहाँ पर इस जगह पर कौन सा चीज़ फिट होगी, ये स्पाइडर का मकड़े का जाला है, इसमें कौन सा फिट होगा। तो यहाँ पर छोटा सा सर्कल चाहिए जिसका मुंह ऊपर की ओर हो। तो A option B A B देखेंगे तो बी वाला जो है जल्दी फिट हो जाएगा इसमें, तो इस प्रकार इसका आंसर आ जाएगा बी। बहुत ही आसान तरीके से आपने इसको सॉल्व।